Hello guys, welcome back to my channel. तो कैसे हैं आप सभी? तो गाइस ये वाला जो टाइम है दोपहर का टाइम हो रहा है, जैसे कि पौने एक का टाइम हो रहा है। मैं जा रही हूँ आदित्य को लाने और गाइस देखिए ये साल जो है ना रिकॉर्ड टूट चुकी है, जैसे कि पेड़ों टूटने की जो है बहुत सारे पेड़ जो है ना टूट टूट के गिरे, देख ही लीजिए। बहुत ये साल जो है नाश हुआ है। और गाइस क्या बताऊँ, मेरे तो मम्मी के घर में भी गिर चुका था, आप लोगों को पता ही होगा। तो रिकॉर्ड तोड़ पेड़ टूटी है ये साल। और बारिश भी गाइस बहुत ही था। और आज जो है मौसम काफ़ी अच्छा है, आज बिल्कुल भी बारिश नहीं है दो तीन घंटे से। तो मैं जा रही हूँ आदित्य को लाने, तो मैंने सोचा कि कुछ अच्छा अच्छा व्यू जो है मैं आप लोगों को दिखा दूँ। और ये जो कुत्ता है ना हमें डेली मिलता रहता है रास्ते पे। तो देखिए गाइस ये साइड देखिए खेत जो है कितना सुंदर से हो गया है। इतनी पानी रहने के बाद भी ना ये सड़ी नहीं, बहुत ही बढ़िया से हो गई है। और आगे वाली देखिए ये भी काफ़ी मतलब बहुत ही अच्छा ग्रोथ हो गया है खेतों की। तो अब मैं यहाँ से ना निकलूँगी। और यहाँ पे बहुत ही अच्छा व्यू आ रहा था, तो मैंने सोचा कि चलिए थोड़ा आप लोग से शेयर कर लेते हैं। और मैं गाय सभी आदित्य को लेकर आ चुकी हूँ, जैसे कि रास्ते में हूँ। तो देखिए आदित्य ने छाता तोड़ लिया, छाता का ना दो टुकड़ा कर दिया है उसने। तो वही वो मुझे बता रहा था कि मम्मी आज ऐसे टूट गया वैसे टूट गया वगैरह वगैरह। तो मैंने कहा लाना थोड़ा वीडियो में बता दे कि कैसे टूटा है। तो बहुत ही शर्मा रहा था वो, इतना ना शर्मा रहा था कि पूछ मत। देख ना मम्मी देख कैसे लजा रहा है। <laughs> एकदम लजा रहा था। ये देख ये देख कैसे मुँह किया, देख बहुत ही शर्मा रहा था ये, बहुत ही शर्मा शर्मा के बता रहा था कि ऐसे टूट गया वैसे टूट गया। मैं बोली अच्छा जाने दे कोई बात नहीं। तो अब मैं आपसे मिल रही हूँ मॉर्निंग नेक्स्ट डे। तो मैं यहाँ पे बना रही हूँ मूंग और आलू की सब्ज़ी, जैसे कि खड़ी हरी मूंग की। तो मूंग आलू को जो है हम उबाल लेंगे। और इसका जो मसाला है गाइस ये मैं नारियल में बनाने वाली हूँ। तो बहुत ही सिंपल रेसिपी है। तो पहले कुकर को ना हम चढ़ा लेते हैं, उसके बाद जो है मुझे चाय वगैरह रखना है, क्योंकि हस्बैंड को भी उठा दिया है मैंने। तो इसमें हम हल्का सा थोड़ा सा नमक ऐड करेंगे और इसे उबलने के लिए रख देंगे। तो चलिए कुकर को ढक्कन लगा देते हैं, उसके बाद गैस पे रख देते हैं। और गैस इस डब्बे में ना, इस रेड वाले डब्बे में आगे मैं आपको बताती हूँ, पहले चाय छान लेती हूँ और उसे दे देती हूँ, जैसे कि हस्बैंड को दे देती हूँ। तो जैसे कि नारियल वगैरह है ना गैस, मैंने रात में ही फ्राई कर लिया था। तो देखिए मैंने यहाँ पे मिक्सी जार ले लिया है, इस डब्बे के अंदर जो है सारे मसाले हैं। इसके अंदर है नारियल, प्याज, लहसुन, ब्लैक पेपर और सूखी ड्राई सारे मसाले, हल्दी पाउडर, मिर्ची पाउडर, धनिया पाउडर, सबको मिला के मैंने बहुत ही अच्छे से फ्राई कर लिया था रात में ही, क्योंकि सुबह ना ठंडा होने में काफ़ी टाइम लगता है और टाइम जो है कम होती है इस वजह से। तो इसे मैंने फ्राई करके रख लिया था, इसे फ्राई करके ही बनाते हैं। तो इसे हम क्या करेंगे, मिक्सी में ले लेंगे और इसे बढ़िया से पीस लेना है। पीसने के बाद जो है हम मूंग की जो सब्ज़ी है, आलू मूंग की सब्ज़ी, उससे बनाएंगे। तो इसमें पानी उतना ही डालना है जितने में ये बढ़िया से पिस जाए। ज़्यादा डालेंगे तो फिर वो अच्छे से पिसेगी नहीं।
तो देखिए मैंने पीस के ले लिया है और यहाँ पर जो सीटी निकल चुकी है तो हम सब्जियों को छौंक देंगे। तो देखिए गरम तेल हो गई थी, उसमें मैंने सारे मसाले ऐड कर दिया और फ़ोरन वगैरह कुछ भी ऐड नहीं करना है, इसमें हम सारे मसाले डाल चुके हैं। तो इसे हम पाँच मिनट भूनेंगे, उसके बाद जो हमारी आलू मूंग है उबली हुई उसे ऐड करके हम इसे पाँच मिनट पकाएँगे। तो इसे आप चाहे तो कड़ी पत्ता ऐड कर सकते हैं, लेकिन मेरे पास तो इस वक्त कड़ी पत्ता भी नहीं है तो मैं सिंपल सा ही बना रही हूँ। ज़्यादातर ये सिंपल सा ही बनता है। तो इसमें अच्छे से उबाल आने देते हैं, थोड़ी भुनने देते हैं और इसे ऐड कर देते हैं यहाँ पर। और जैसे इसमें उबाल आना स्टार्ट होगी ना तो हम इसे पाँच मिनट के लिए पकाएँगे। और ये वाली जो सब्ज़ी है गाइस बहुत ही टेस्टी लगती है, बहुत ही अच्छा। नारियल डाल के आप कोई भी सब्ज़ी बनाओ, बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। नारियल का जो फ्लेवर होता है ना, बहुत ही अच्छा लगता है। तो हम लोग जो है नारियल वाली जो सब्ज़ी है बहुत ही कम खाते हैं, बहुत कम खाते हैं। जो हमें कभी ऐसा लगता है कि हाँ ये नारियल से ही बनेगा तो हम नारियल से बनाते हैं, या फिर हम ज़्यादातर बिना नारियल का ही सब्ज़ी खाते हैं। तो सब्ज़ी हमारी बहुत बढ़िया से उबल चुकी है, पक चुकी है, बिल्कुल हमारी जो सब्ज़ी है बिल्कुल तैयार है। तो गाइस इसे ढक के रख देते हैं। उसके बाद जो है हम करेंगे पराठा की तैयारी। उसके बाद हस्बैंड बच्चे का नाश्ता देना है, टिफ़िन पैक करना है। और वीडियो आपको पसंद आता है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करना है। तो मैं आपको मिलूँगी नए व्लॉग के साथ। Okay friends, bye bye.